तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jharkhand Jobs Channel पर। तो आज की इस Video में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं कि झारखंड में बीएड का एडमिशन जो है उसके लिए CM ने क्या कहा, इस विषय में बात करेंगे। साथ में जो है और एक मौका दे दिया गया है तो उसी से रिलेटेड बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने Channel को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले Video की Notification आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। तो दोस्तों, ये 19 सितंबर 2019 का पेपर है। तो आज के इस पेपर में दिया हुआ है प्रभात खबर में कि निर्देश, नामांकन में विभाग के नियमों के अनुरूप कार्रवाई करें, यानी कि जो है विभाग के अनुरूप नियमों के अनुरूप जो है कार्रवाई करना है। बीएड की रिक्त सीटों पर शुरू करें नामांकन प्रक्रिया। CM CM का कहना है कि बीएड की जो रिक्त सीटें हैं उसमें नामांकन प्रक्रिया जो है शुरू कर देना चाहिए। नामांकन प्रक्रिया खत्म होने के बाद भी कई कॉलेजों में रिक्त सीटें सीटें जो है रिक्त हैं। मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राज्य के बीएड महाविद्यालयों में रिक्त सीटों पर नामांकन प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया है। CM ने कहा, CM के आदेश के बाद उच्च शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय को राज्य के बीएड महाविद्यालय में दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस, इक्कीस के लिए रिक्त सीटों में नामांकन की प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दे दिया गया है। विभाग ने स्पष्ट किया है कि रिक्त सीटों पर नामांकन की में आरक्षण संबंधी कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग के नियमों के अनुरूप कार्रवाई करें। तय मानदंडों में ही में किसी भी स्तर पर गड़बड़ी होने पाए जाने पर विश्वविद्यालय के प्रतिनिधि और संबंधित बीएड कॉलेज में महाविद्यालय के प्राचार्य दोषी माने जाएंगे। शिक्षक सत्र शैक्षिक सत्र 2019-21 के लिए नामांकन प्रक्रिया समाप्त होने के बावजूद कई विश्वविद्यालयों में सीटें रिक्त रह गई है। यानी कि दोस्तों, अभी भी बोला जाए तो बहुत सारे सीट जो है खाली है। इसीलिए हमारे झारखंड के CM रघुवर दास का कहना है कि इसमें जो है रिक्त सीटों को फिर से भरे जाने की जो है एक Notification जारी किया जाए। बीएड महाविद्यालयों के प्रतिनिधि ने सरकार को बताया कि सीटें रिक्त रह जाने के कारण महाविद्यालय के संचालन में कठिनाई हो रही है। यानी कि सीधी सी बात है, अगर बीएड कॉलेजों में जो है जितने छात्र लगभग होने चाहिए उससे अगर बहुत सारे कम हैं तो फिर कॉलेज को चलाने में भी बहुत सारी कठिनाइयाँ होती है। तो बीएड महाविद्यालयों के प्रतिनिधियों के अनुरोध पर छात्र हित को देखते हुए विभाग के प्रधान सचिव ने अध्यक्षता में राज्य सरकार के अधिकारियों और राज्य के बीएड महाविद्यालयों के प्रतिनिधि, रांची विवि, रांची के W S W D W S counciling समिति के अध्यक्ष आदि की समीक्षा बैठक हुई। यानी कि दोस्तों जो है रांची विवि और रांची के डीएसडब्ल्यू काउंसलिंग समिति के अध्यक्ष, यानी कि बहुत सारे वहाँ पे ऑफिसर्स थे। साथ में जो है उन लोगों का बैठक हुआ, उसके बाद जो है निर्णय लिया गया। इस संबंध में विधि विभाग से भी परामर्श और मंतव्य मंतव्य लिया गया, यानी कि जो विधि विभाग से भी पूछा गया। राज्य सरकार के विधि विभाग की सहमति के आलोक पर यह निर्देश दिया गया कि रिक्त सीटों को भरने के लिए दिए गए विभाग के निर्देशन को ध्यान में रखते हुए जे सी ई सी ई बी द्वारा तैयार अठारह हज़ार छः सौ तिरसठ, अठारह हज़ार आठ सौ तिरसठ अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट में जिन अभ्यर्थियों ने नामांकन करा लिया है, जिन अभ्यर्थियों ने नामांकन करा लिया है उन्हें छोड़कर शेष अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट को डीम्ड माना जाएगा। राज्य सरकार के नियम और आरक्षण नीतियों का पालन करते हुए नामांकन के लिए वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थियों सहित सीधे इच्छुक विद्यालयों, महाविद्यालयों में कोटिवार रिक्त सीटों पर वृद्ध मेरिट लिस्ट के आधार पर नामांकन ले सकते हैं। यानी कि जो है सीधी सीधी बात है कि अगर आप एडमिशन नहीं लिए तो आपका जहां मन है उस कॉलेज में जाइए, वहाँ से बात कीजिए तो एडमिशन हो सकता है। तो सीट रहने पर मनपसंद संस्थान में ले सकते हैं नामांकन, यानी कि जो है अगर सीट खाली है जिस कॉलेज में आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। नामांकन प्रक्रिया के बाद अगर किसी अभ्यर्थी का नामांकन इच्छा अनुसार संस्थान में नहीं हो पाता है और किसी अलग विद्यालय में सीट रिक्त है तो वह एक सप्ताह के अंदर किसी भी महाविद्यालय में नामांकन करा सकता है। यानी कि दोस्तों जो है एक सप्ताह जो है आपके लिए दिया गया है, उस के अंदर ही आपको एडमिशन लेना है। इसके लिए सी एम एल रैंकिंग का अनुसरण आवश्यक नहीं है। यानी कि जो है दोस्तों सी एम एल जो रैंक लिस्ट निकला था उसका आवश्यकता नहीं है। आपको अगर लेना है तो आप डायरेक्ट जाके ले सकते हैं। राज्य सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि नामांकन की प्रक्रिया समय पारदर्शिता के लिए संबंधित विश्वविद्यालयों के प्रतिनिधि भी सम्मिलित रहेंगे। रांची विश्वविद्यालय का यह दायित्व होगा कि राज्य के बीएड महाविद्यालयों से नामांकन और की अद्यतन प्रतिवेदन प्राप्त करे। दोस्तों अगर आपका सीएमएल रैंकिंग लिस्ट अगर आपके पास नहीं है या फिर खो गया या तो फिर कुछ भी हो गया, तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, sir CML ranking list हम कैसे प्राप्त करें, तो उसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आप लेना चाहते हैं एडमिशन तो डायरेक्ट जाके ले सकते हैं एक सप्ताह के अंदर। तो दोस्तों यही छोटा सा अपडेट था। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की Notification आपको फटाफट मिले। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।